Hello guys, one second Chaudhary competition classes. तो इंडियन Airforce की जो रैली की भर्ती का medical चल रहा है उसी पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट को वहाँ से रेड कार्ड मिला है, कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिला है, और यहाँ तक आपका कुल मिलाकर देखा जाए तो कितने दिन का वहाँ समय लग रहा है। जिन कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिल रहा है उनको कितने दिन का समय मिल लग रहा है, और जिन कैंडिडेट को रेड कार्ड मिल रहा है और उनको कितने दिन का समय लग रहा है। जिनको रेड कार्ड मिल रहा है उनको अगेन चांस मिल रहा है या नहीं, या वहीं से आउट कर रहे हैं, और मेजर पॉइंट किस में बन रहे हैं, तो इस पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यह रिव्यू जो ambala से है, आप यहाँ से देख सकते हैं। आपका medical 27 को था क्या, तो मैंने जब इनसे पूछा तो बोला है ना हाँ जी। तो मैंने जब इनसे बोला रिव्यू दोगे क्या, तो बोला हाँ जी। मेरी एंट्री मॉर्निंग साढ़े छः हुई पर हुई, S M C wing seven ambala। तो इनकी जो एंट्री थी साढ़े छः सुबह मॉर्निंग में हुई, S M C wing ambala seven। तो आप यहाँ से इसे भी नोट डाउन कर सकते हैं। जैसा कि आपका जो medical अपॉइंटमेंट लेटर होता है उस पर भी आपका जो टाइम एंड डेट है दोनों मेंशन किए गए होते हैं कि आपको किस टाइम वहाँ प्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले तीन फॉर्म भरवाए। तो सबसे पहले इनका क्या हुआ, जब रिपोर्टिंग हो गई तो तीन फॉर्म से फिल कराए गए थे। आपका एक एक्सरे से का था, वहीं आपका एक लैब का था, और वहीं आपका जो तीसरा था वह फिजिकल मेजरमेंट का था। तो ये आपके फॉर्म ही है, वहाँ यही तीन फॉर्म आपसे फिल कराए जाते हैं। इसके लिए आपको फ़ोटो भी चाहिए होते हैं, तो आप फ़ोटो भी अपने साथ ले जाएँ चार से पाँच। तो आगे इन्होंने बताया, कुल मिलाकर जब मैंने इनसे पूछा कितने कैंडिडेट वहाँ प्रेजेंट थे, तो 45 कैंडिडेट प्रेजेंट थे। जैसा कि आपको मालूम है एवरी डे 45 कैंडिडेट ही वह इंडियन Airforce का जो medical चलता है तो बुलाते हैं। तो सबसे पहले खाली पेट ब्लड टेस्ट हुआ। तो सबसे पहले इनका जो खाली पेट था तो उसके लिए ब्लड टेस्ट किया गया। जैसा कि आपका जो medical अपॉइंटमेंट लेटर होता है इस पर भी मेंशन किया गया होता है कि आपको वहाँ medical प्रेजेंट होने से 14 आवर्स पहले कुछ खाना नहीं है, तो आप खा नहीं सकते हो, लेकिन अधिक से अधिक पानी का सेवन करें जिससे कि आपकी जो ईसीजी है नॉर्मल है, आपका जो बीपी है, हार्ट बीट्स हैं, ये सब कुछ नॉर्मल ही रहे। तो उसके बाद ब्रेकफास्ट करने को बोला, तो इसके पश्चात इनका ब्रेकफास्ट करवाया गया, फिर अगेन ब्लड टेस्ट हुआ और फिर यूरिन टेस्ट हुआ। तो सबसे पहले इनका खाली पेट ब्लड टेस्ट हुआ, उसके बाद ब्रेकफास्ट, उसके पश्चात इनको दोबारा से ब्लड टेस्ट लिया गया और साथ में यूरिन टेस्ट भी किया। इसके बाद ईसीजी के लिए हमें भेजा, इसके बाद ईसीजी के लिए हमें भेजा। तो इसके पश्चात इनको ईसीजी के लिए भेज दिया गया था। तो ईसीजी आपकी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो कि आपका हार्ट बीट इसमें इस प्रकार की चेक की जाती है, नॉर्मल है या फिर एबनॉर्मल है। तो जब मैंने इनसे पूछा इसके पश्चात क्या हुआ, तो इन्होंने बताया ईसीजी के बाद height, weight, leg length, BP, eye vision test, whisper hearing test, measurements हुई। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ईसीजी के बाद इनका हाइट, वेट, आपका जो वेट है हाइट के अकॉर्डिंग है या नहीं, आपका leg length, BP, hypotension, hypertension आपका ज़्यादा तो नहीं, आपका आई, आई में आपका सिक्स बाई सिक्स ही है या नहीं, कलर विजन तो नहीं है, विस्पर आपकी जो कान है सिक्स मीटर दूरी पर अच्छी तरीके से सुनाई देते हैं या नहीं, आपका हियरिंग टेस्ट इस प्रकार का मेजरमेंट वहाँ चलता रहा। इसके बाद चेस्ट एक्सरे हुआ, तो इसके पश्चात इनका चेस्ट एक्सरे हुआ था। फिर प्राइवेट पार्ट चेक हुआ, तो इसके पश्चात इनका प्राइवेट पार्ट चेक हुआ। फिर ईयर चेकअप हुआ, तो इसके पश्चात इनका फिर से ईयर चेकअप हुआ। ईयर में आपका वहीं ईयर वैक्स फ्री होना चाहिए, आपका इसमें किसी प्रकार का होल नहीं होना चाहिए।
लास्ट में pushup, squats, stand jump exercise करवाई। तो आप यहाँ से देख सकते हैं लास्ट में क्या हुआ कि इनसे पुशअप, स्क्वाट्स और स्टैंड जंप करवाई एक्सरसाइज जब कराई जाती हैं जब आप फ्लैट फीट, हैंड बैंड, नोकनी ये सब कुछ चेक किए जाते हैं। स्वीट फॉर्म उस समय आपका यह एक्सरसाइज कराई जाती हैं। तो बहुत सारे कैंडिडेट <laughs> बोलेंगे कि हम तो पीएफटी में ही जैसे तैसे क्लियर करके आए थे, अब फिर दोबारा से ये आ गई। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको ट्रेनिंग के दौरान भी या प्रत्येक दिन अपनी जो डेली रूटीन है उसमें लाना पड़ेगा। I think आपके समझ में सब कुछ आ गया होगा। आप इंडियन Airforce में जब डिफेंस में जाने वाले हो तो आपके लिए बहुत ही नॉर्मल होना चाहिए। तो उसके बाद knock knee, flat feet form, seat form check किया। तो आप यहाँ से देख सकते हैं इसके पश्चात इनका नोकनी चेक किया गया, घुटने आपस में क्लोज तो नहीं है, फ्लैट फीट चेक किया गया, जो नीचे वाला हिस्सा होता है वह फ्लैट तो नहीं है पैर का। और उसके बाद पॉम स्वीट, उसके बाद इनका जो हाथ का पसीना चेक किया गया। एक्सरसाइज के ही दौरान वह इस तरीके की चेकिंग करते हैं, medical जो प्रोसेस चलता है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को जो हथेली में पसीना आने के चांस रहते हैं। जिसका पल्स या बीपी एबनॉर्मल था उसका अगेन चेकअप चेक किया गया था। तो मैं आपको बार बार बताता हूँ कि वह दो से तीन बार भी चेक करते हैं यदि आपको वह चाहते हैं कि आपका यहीं से सॉल्यूशन हो जाए, आपको दोबारा से न आना पड़े। तो जिनका मेजर पॉइंट होता है उसको पॉइंट बना ही देते हैं। तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। फिर तीन घंटे के बाद साढ़े सात पर कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करें। तो आप यहाँ से देख सकते हैं साढ़े सात बजे इनके कार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे। तो जिन कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिलना था उनको ग्रीन कार्ड मिल चुका था। तो उनको आपको मैं बताता चलूँ केवल एक दिन का समय लग रहा है। जिन कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिलना था उनको केवल एक दिन का समय लग रहा है, और जिन कैंडिडेट को रेड कार्ड मिला है उनको दो दिन का समय लग रहा है, क्योंकि उनको अगले दिन एक चालान जमा करना पड़ता है। तो उनको ज़्यादा काम तो नहीं होता है, लेकिन एक चालान जमा करना पड़ता है एसबीआई बैंक में। तो वहाँ उनको दोबारा से इंडियन Airforce का जो हॉस्पिटल होता है वहाँ कुछ जो कागज़ होते हैं, डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वह जमा करने पड़ते हैं। तो उसमें आपको एक दिन एक्स्ट्रा लग जाता है। मुझे ग्रीन कार्ड मिला तो इन भाई को ग्रीन कार्ड मिल चुका है, तो इन भाई को many many congratulations. I hope ये अपना स्थान पीएसएल में भी पक्का कर पाएंगे श्योर। तो यहाँ से भी देख सकते हैं 45 में से 13 को उस दिन ग्रीन कार्ड मिला, तो केवल और केवल 13 कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिला है। के शुरुआत में क्या था review जो अच्छा ही देखने को मिला था, करीब करीब 28 27 कैंडिडेट को ग्रीन कार्ड मिला था। तो मैं आपको वहाँ बताया था कि यह बहुत ही अच्छा review है। उसके पश्चात हमें ऐसे दिन भी देखने पड़ेंगे, ऐसा दिन भी कोई आएगा कि मात्र 8 से 10 कैंडिडेट को ही ग्रीन कार्ड मिलेगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं केवल 13 कैंडिडेट को 27 october को जो सेवन एसएमसी है ambala उससे मिला है ग्रीन कार्ड। तो आप यहाँ से देख भी सकते हैं बत्तीस को रीमेडिकल चंडीगढ़ में होगा रीमेडिकल। तो आप यहाँ से जिन कैंडिडेट को रेड कार्ड मिला उनका जो रीमेडिकल है चंडीगढ़ में होने वाला है। ये था मेरा सारा एक्सपीरियंस। तो इन्होंने जितना भी इनको एक्सपीरियंस था, जितना भी इनके साथ किया गया था, इन्होंने सबको शेयर किया। तो thanks जिन्होंने इतना समय निकाल कर अपना रिव्यू शेयर किया। तो मैंने जब इनसे पूछा कि सबसे ज़्यादा medical पॉइंट किस में बनी है, तो इन्होंने बोला बराबर से ही है, वेट में, ईसीजी में, एक को पॉम स्वीट में भी मिला। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जिन कैंडिडेट को, बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं कि बोलते हैं कि मेरा वेट ज़्यादा है या फिर मेरा वेट कम है, तो मैं उनको बताता चलूँ कि आपका डेफिनेटली वहाँ पॉइंट बना दिया जाएगा यदि आपका हाइट के अकॉर्डिंग वेट ज़्यादा या फिर कम मिलता है। तो आप इस पॉइंट को बिल्कुल अपने माइंड से निकाल दें कि वेट में किसी भी प्रकार का वहाँ पॉइंट नहीं मिलेगा। तो आपको बिल्कुल वेट में पॉइंट मिल जाएगा यदि आप उन मेजरमेंट के खिलाफ हो तो। तो ईसीजी में भी मिला है और वहीं एक को जो हथेली में पसीना होता है उसको लेकर भी मिला है। तो thanks जिन्होंने अपना इतना कीमती समय निकाल कर अपना रिव्यू शेयर किया। I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। यदि आपको इस वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबा लें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हुए। तो thanks.